अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट वन का टॉपिक नंबर टू का अगला टॉपिक जो कि है प्रिंसिपल नंबर टू और उसका नाम है Literary Criteria. तो ये Literary Criteria होता क्या है इसको हम देखेंगे। ये उसी आर्टिकल से है जिसका रेफरेंस नीचे दिया हुआ है और मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। लिटरेसी Criteria जो है वो वो Criteria होता है जिसके ऊपर हम बच्चों की किताबों के थीम सोचते हैं, करेक्टर सोचते हैं, प्लॉट सोचते हैं, मकसद सोचते हैं, ऑब्जेक्टिव सोचते हैं। और ये लिटरेसी Criteria हमेशा बच्चों की नेचर, उनकी एज और उनकी डेवलपमेंटल एस्पेक्ट के मुताबिक ही होनी चाहिए। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि वो बुक्स जो कि अप्रोप्रिएट होती हैं, जिनका Literary Criteria बेहतरीन होता है बच्चों की एज के मुताबिक, वो वो बुक्स होती हैं जो बच्चों की दुनिया बच्चों को रिप्रेजेंट करती हैं ताकि बच्चे अपनी दुनिया को बेहतरीन तरीके से समझ सकें, मीनिंगफुल अंदाज में समझ सकें कि उनकी रियलिटी क्या है और उनकी दुनिया में क्या होने जा रहा है और क्या हो रहा है। और इसीलिए वो तमाम चीज़ें जो बच्चों से मैच नहीं खाती आ, वो बच्चों की लिटरेसी Criteria के ऊपर भी पूरा नहीं उतरती। नंबर टू, हमारे पास क्या चीज़ें आ जाती हैं कि फिक्शनल वर्ल्ड में हम एक्चुअली बच्चे के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डालते हैं कि जब वो कहानी को पढ़े तो कहानी ऐसी हो कि बच्चा उस कहानी में इन्वॉल्व हो जाए और वो उसकी इमेजिनेशन को इंट्रिगर करे और बच्चा उस करेक्टर की जगह ले ले और वो हीरो वो बच्चा खुद बन जाए और वो फैंटेसी में उसके बारे में सोचना शुरू करे, इमेजिनेशन शुरू करे। सो थिंकिंग प्रोसेस बच्चे में शुरू करना ये कहानी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। So what else we have in it? इसके अंदर जो अगली चीज़ें आती है कि जब हम बच्चों को फिक्शनल रियलिटी से इंट्रोड्यूस कराते हैं, उसमें एक फिक्शनल कहानी होती है, एक फिक्शनल करेक्टर होता है, तो बच्चा उस फिक्शनल करेक्टर में अपने आप को देखता है और उस रियलिटी से अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस को इनरिच करता है। उस फिक्शनल कैरेक्टर में और कहानी में वो चीज़ें होनी चाहिए जो बच्चे की ज़िंदगी में होती हैं और उन एक्सपीरियंसेस को एक्सप्लेन करना चाहिए जो बच्चा एक्सपीरियंस कर रहा होता है, ताकि वो अपनी रियलिटी को बेहतरीन तरीके से समझ सके। उसके बाद child get involve in theme that wove inside verbal and visual text. So कहानी की किताब ना सिर्फ टेक्स्ट होती है बल्कि उसके अंदर विजुअल्स होती हैं, तसावीर होती हैं अंडर सिक्स के बच्चों के लिए। उसमें बेहतरीन तस्वीरें मौजूद होती हैं जो बहुत बड़े वॉल्यूम के अंदर आपको तस्वीरें मिलेंगी, टेक्स्ट बहुत कम वॉल्यूम में मिलेगा। तो तस्वीरों को इस तरीके से होना चाहिए कि वो टेक्स्ट को डिफ़ाइन करें, जो चीज़ें टेक्स्ट में बच्चे को समझ नहीं आ रही वो विजुअल्स में समझ सके और विजुअल उसकी इमेजिनेशन को, उसकी थिंकिंग को इंट्रिगर करे।
Then what else we have कि आपका जो टेक्स्ट है वो डिसर्निंग होना चाहिए, उसके अंदर कोई मैसेजिंग और टीचिंग नहीं होनी चाहिए, उसके अंदर एक ऐसा टेक्स्ट होना चाहिए जो कि एक डायलॉग की फॉर्म में हो, जो बच्चे से सवाल करे और बच्चा उन सवालों के बारे में सोचे, ना कि वो टीचिंग और मोरल्स के ऊपर लार्जली बेस कर रहा हो। लिटरेसी Criteria के अंदर और चीज़ें जो आपके सामने आती हैं वो ये आती हैं कि वो क्लूज हमें देने पड़ते हैं फिगर्स के अंदर, विजुअल्स के अंदर, आपके टेक्स्ट के अंदर, आपके कलर्स, लाइन, ड्राइंग्स के अंदर, ताकि बच्चा उन क्लूज़ को समझ सके कि ये इस कहानी के अंदर क्या होने जा रहा है या ये कैरेक्टर क्या करने लगा है, वो उनके एक्शंस को उन कलर्स, लाइंस और ड्राइंग के थ्रू दिख सके। तो ये याद रखें कि that is very important कि विजुअल एलिमेंट आपकी किताब का बहुत ही अहम एलिमेंट है जो बच्चों को ना सिर्फ उनकी दुनिया समझने में मदद देता है बल्कि उनके लाइफ एक्सपीरियंसेस को इनरिच करता है, उनको वाइड करता है, उसके डायमेंशन को खूबसूरत बनाता है और वो अपने और दूसरे बच्चों की इमोशंस को बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं। Thank you so much.